हलो डियर फ्रेंड्स आज हम देखेंगे कि कृष्णा का मेकप कैसे करते हैं छोटे बच्चे जब कृष्णा बनते हैं फैंसी ड्रेस के लिए तो उनका सिंपल से और एगदम इजी मेकप बताऊंगी दो तरीके से दिखाएंगे हम सबसे पहले हम पूरा फेस मेकप बता रहे तो सबसे पहले बच्चों को ऐसी जगह बिठाएं कि वो जड़ा हले नहीं यानि उनको से लिड़ आकर बिठा दे और तकिये पीछे रखले पीछे से उनको और सबसे पहले पूरे फेस पे बच्चे छोटे रहते हैं तो थोड़ा काम दिरे-दिरे करना है फिर हमको आई-ल बहुत दिक्कत जाती है बच्चों के साथ में नेकब करने को अभी सिंपल से हमने आई-लाइनर लगा दिया दोनों आखों पर अगर आपके पास आई-लाइनर नहीं है तो आप ब्रश की सहायता से ब्लैक वाटर कलर होते वो भी लगा सकते हैं अब आई-शाडो सबसे पहले थोड़ा सा गोल्डन आई-शाडो लगाएंगे और गोल्डन के बाद थोड़ा सा ब्ल्यू और पिंक यह देखिए इधर ब्ल्यू लगा इधर पिंक और जो दूसरा मेकप है उसके अंदर पूरा ब्ल्यू लगाया है इसके अंदर थोड़ा सा ब्ल्यू पिंक का शेड है देन ओरेंज लेके थोड़ा सा दोनों चिक च के ऊपर उपर साइड में आखों के पास और चीन पर हम थोड़ा सा ओरेंज का लगाएंगे यह प्पिर आप बहुत सकते हैं पिंग करेंगे ब्लू जब अब करेंगे धो टाइप का डिक पताहु में आपको अभी हम यलो धोती का मेकप कर रहे हैं उसके बाद हम ब्लू वाले का सीव आपको मैं बता दूंगी कि क्या करना है अब बच्चों को लिप्स्टिक आप दो स्टैल से लगा सकते हो एक सिंपल ही ऐसे या फिर सपोज आपके पास लिक्विड लिप्स्टिक है तो व हम टिक्की लगाते हैं हमारे सर पर चोटी जो गोल्डिक का वह आता है उसी से मैंने लाल कलर से से तिका बनाए हर काम करते समय बच्चों को बोले आखे बन कर ले जिससे वह आप इजी लिए उसको मेकप कर सकेंगे उसी देखो यह वाला है इसी से मैंने रेड कलर लगाया उसी से हम वाइट कलर से सिंपल डॉट दे रहे हैं अब जो लाल कलर से छोटे दो तीन डॉट चीन पे और आखों के बाजू में रेड डॉट दिये थे उसके आसपास में छोटी फूल टाइप बना रही हूँ वाइट कलर से सिंपल से ऐसे देखिए ऐसे तीनों जगा हम ऐसे फूल बनाएंगे दोनों मेकप में ब्लू वाले मेकप में भी ऐसे ही किया है और यलो वाले मेकप में भी यही किया है दो टाइप से सिरिफ कलर लिप्स्टिक का आई शाडो का थोड़ा थोड़ा चेंज किया है और तिक का जो है इसमें रेड कलर का लगाया है उसमें वाइट कलर कटी का लगाया है यह चेंज हमने दोनों देखिए वाइट कलर से आपके पास यह वाला सिंदुर दानी नहीं है देखो यह सुंदर सा काना का मेकप कम्प्लीट हो चुका है अब मैंने धोती और चुन्नी जो है इस तरीके से इसको पहनाई है य यह काना आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताइए मुझे और अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए अभी आपको देखो किता सुंदर दिख रहा है वो यह बैक साइड से है ऐसी चुन्नी जो है ऐसी बांदी है और हमारा काना पूरा रेडिय जो गहने पेने है इसका वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिलेगा मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी शेयर करूंगी फिर इसके उपर हमने नकली फुलो की माला चड़ाई थी यह हम हमारा बल्यू देखे इस पर मैंने आईशाडव ब्ल्यू किया है और बाकी पिंग कलर से साइड में जो गोल है चिक और चीन पर पिंग आईशाडव यूज किया है और मैंने चुन्नी की साहता से पगड़ी बांद कर फ्लावर पॉट में से फ्लावर लगाया है यह तेक यू फॉर वाचिंग बहुत सारे फैंसी रेस के वीडियो और बच्चों के क्रियेटीव वीडियो मेरे चैनल पर है आप जरूर जाके उसे भी देखिए यह दोनों मेक अप सिंपल है आप भी कभी ट्राइ करना और कुछ लगे तो मुझे कमेंट करके प्लीज हुआ है आप जरूर जाप जब देखिए चैनल झाल पर करके अाइप लगे प्लीज बताईब देखिए भी करेंगा करेंग।